इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटली गई है हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह करते हैं और आपको कोई Side Effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी लिफ्टोप्रेम 10 टेबलेट व्यापक रूप से डिप्रेशन और अन्यमानसिक स्वास्थिस्थितियों जैसे एंग्जाइटी, पैनिक डिसॉर्डर और आपसेसिव कंपलसिव डिसॉर्डर के इलाज के लिए निर्धारित है यह एक प्रकार का एंटीडिप्रेसंट है जिसे सेलेक्टिव सेरोटॉनिन रीपटेक इन्हिबिटर यानि की SSRI के रूप में जाना जाता है लिफ्टोप्रेम दस टेबलेट मूड में सुधार करके और एंग्जाइटी और तनाव से राहत पाकर डिप्रेशन से उबरने में मदद करता है इसे भूजन के साथ अत्वा बिना लिया जा सकता है खुराक और आपको कितनी बार इसकी आवश्यक्ता होगी यह आपके लक्षनों को नियंतरित करने के लिए आवश्यक मातरा के आधार पर आपके डॉक्टर द्वारा तै किया जाएगा आपका डॉक्टर आपको कम खुराक पर शुरू कर सकता है और इसे धीरे-धीरे बढ़ा सकता है अपने डॉक्टर से बात किये बिना खुराक में बदलाव न करें या इसे लेना बन न करें भले ही आप ठीक महसूस करें ऐसा करने से आपकी स्थिती और खराब हो सकती है या आप वापसी के अप्रिय लक्षणों यानि की चिंता, बेचैनी, धरकन, चक्कराना, नींद में गरबड़ी, आदी से पीडित हो सकते हैं अधिक से अधिक लाब पाने के लिए इस दवा को नियमित रूप से प्रति दिन एक ही समय पर लें अगर आपको सोने में परेशानी होती है तो आपका डॉक्टर आपको सुभ़ इसे लेने की सलाह दे सकता है आपको बहतर महसूस करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं अधिक लोगों को इस दवा को लेने के बाद नीन दाने का अनुभव हो सकता है अपने चिकितसक को तुरंद बताएं यदि आपका मूड अचानक बिगर जाता है या खुद को नुकसान पहुंचाने के बारे में कोई विचार आता है लिफ्टोप्रेम 10 टेबलेट लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको मिर्गी यानि की जबती विकार या दोरे, मधुमे, लीवर या किडनी की बीमारी है, हिरदे की कोई समस्या है या इस समय आप MAO inhibitor के रूप में जानी जाने वाली अवसाद की दवाएं ले रहे हैं ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकते हैं क्रिप्या अपने चिकित्सक को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं ये सुनिश्चित करने के लिए आप ले रहे हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद